Hashtag JusticeForSelvan इस समय ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है। हम आपको बताने आए हैं कि ये क्यों कर रहा है, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि toothikudi में ही ये एक और कस्टडियल का केस आया है, custodial death का केस आया है। इसके पहले आपको पता होगा कि पिता और पुत्र का, जयराज एंड फिनिक्स का भी एक सेम इंसिडेंट आया था, जहां पर कस्टडी में उन्हें बुरी तरह से पीट पीट कर मार दिया गया था। और अब ऐसा ही कुछ एक केस और हुआ है, t selvan जो toothikudi के रहने वाले थे, उनके साथ हम आपको पूरा बताएंगे। पर उसके पहले यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हम ट्रेंडिंग वीडियो पहले डालते हैं, डिटेल में डालते हैं, कोशिश करते हैं कि आप लोग यानी हमारे व्यूअर्स उन्हें सब कुछ समझ में आ जाना चाहिए, तो सब्सक्राइब कर लो। आपको अगर मैं t selvan के बारे में थोड़ा और बताऊँ तो t selvan 28 साल के थे, लॉरी चलाते थे, Lorry driver थे। उस लॉरी के साथ में पोर्टेबल वाटर टैंक ये चलाते थे और उस पोर्टेबल वाटर टैंक से ये आसपास के इलाकों में पानी देते थे, लोगों के घरों तक पानी पहुंचाते थे, बहुत ही नेक काम करते थे। और इनका custodial death हुआ है। इंस्पेक्टर हरिकृष्णन, टटरमदम के इंस्पेक्टर हरिकृष्णन पर पूरा इल्ज़ाम लगा है। इसके साथ आपको ये भी बता दें कि t selvan के भाइयों ने एक दिन पहले ही affidavit जमा करवाया था custodial torture का, उनकी फैमिली पर टॉर्चर हो रहा था पुलिस के द्वारा, और ये affidavit उन्होंने जमा कराया था Madurai bench of Madras high court में। वहीं इनकी माताजी टी एलिजाबेथ ने भी कंप्लेन जमा करवाई है और उस कंप्लेन में सीधे तौर पर लिखा हुआ है कि AIADMK के कॉमर्स विंग सेक्रेटरी Thirumanavel ने पूरी तरह से अटेम्प्ट्स किए उनकी जो एग्रीकल्चरल लैंड है उसको हथियाने के, और इसके साथ जो पुलिस है टटरमदम की वो भी इस पॉलिटिशियन के ही साइड में थी, वो उनकी फैमिली का साथ बिल्कुल नहीं दे रही थी, वो Thirumanavel का ही साथ दे रही थी इस मामले में। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा है कि पुलिस ने बिल्कुल इनकार कर दिया कि जब हम लोग एफआईआर कंप्लेन करवाने गए पुलिस के बाद में, तो पुलिस ने पूरी तरह से इनकार कर दिया कोई भी एफआईआर या कंप्लेन लिखने के Thirumanavel के अगेंस्ट में। वहीं पुलिस ने इसके अलावा लॉरी जिसे चलाते थे उनके बेटे पीटर राजा वो भी जब्त कर ली। यार आपको ये भी बता दें कि selvan की शादी पिछले ही साल हुई थी और उनके घर में एक लड़की का जन्म भी हुआ था, और उनकी इस तरह से डेथ अगर करता है कोई, उनको पीट पीट कर मारता है, तो ये बहुत गलत हुआ है। आप ज़रूर अपनी राय दें कमेंट करके। बहुत गलत हो रहा है tamil nadu में जो जिस तरह से पुलिस राज चल रहा है। पुलिस राज मैं नहीं कहूँगा, यहाँ पे गुंडा राज हो रहा है ये पुलिस के द्वारा, इसे रोकना होगा। आप भी आवाज़ उठाएं, हम भी आवाज़ उठा रहे हैं, और हैशटैग JusticeForSelvan को सपोर्ट करें ट्विटर पर आकर। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, हम डालते हैं trending videos वो भी सबसे पहले और डिटेल में भी, तो सब्सक्राइब कर लो। अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।